नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। प्रवर्तन निदेशालय ने हीरो मोटोकॉर्प लिमिटेड के सीएमडी और चेयरमैन पवन कांत मुंजाल की दिल्ली में स्थित तीन अचल संपत्तियों को जब्त कर लिया है। इन संपत्तियों की कीमत 24 करोड़ पंचानवे लाख के लगभग आंकी गई है। ईडी ने यह कार्यवाही धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 के प्रावधानों के तहत की है। ईडी ने मुंजाल और उनकी कंपनियों के खिलाफ सीमा शुल्क अधिनियम उन्नीस सौ बासठ की धारा एक सौ पैंतीस के तहत मामला दर्ज किया था, जो राजस्व खुफिया निदेशालय के आरोप पत्र का संज्ञान लेने के बाद दायर की गई थी, जिसमें उन पर आरोप लगाया गया था कि चौवन करोड़ रुपए के करीब विदेशी मुद्रा अवैध रूप से भारत से बाहर ले जाई गई है। ईडी की जांच से पता चला है कि पवन कांत मुंजाल ने अन्य लोगों के नाम पर विदेशी मुद्रा जारी कराई और उसके बाद उसका उपयोग विदेश में अपने निजी खर्च के लिए किया। एक इवेंट मैनेजमेंट कंपनी द्वारा विभिन्न कर्मचारियों के नाम पर अधिकृत डीलरों से विदेशी मुद्रा निकाली गई और उसके बाद पवन कांत मुंजाल के रिलेशनशिप मैनेजर को सौंप दी गई। बता दें कि रिलेशनशिप मैनेजर पवन कांत मुंजाल की निजी व्यावसायिक यात्राओं पर हुए निजी खर्च के लिए ऐसी विदेशी मुद्रा को नगद कार्ड में गुप्त रूप से ले जाता था। बता दें कि मुंजाल ने लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के तहत एक व्यक्ति के लिए साल भर में ढाई लाख डॉलर की लिमिट का तोड़ निकालने के लिए यह तरीका अपनाया था। ईडी ने पहले पी के मुंजाल और संबंधित संस्थाओं के संबंध में एक अगस्त को तलाशी अभियान चलाया था और 25 करोड़ रुपए की कीमती चीजें जब्त करने के साथ-साथ डिजिटल साक्ष्य और अन्य आपत्तिजनक साक्ष्यों को कुर्क कर लिया था।